साथियों नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, अपने पढ़ाई को निरंतर आप लोग जारी रख पा रहे हैं। आइएगा, आज एक और टॉपिक अपन करने वाले हैं जो अपने सिलेबस में दिया हुआ है, संसार की प्रमुख वनस्पति और वन्य जीव। इसका ये निचोड़ मान लीजिएगा, ये आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। तो सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी पढ़ाई को जारी रख पा रहे होंगे। एग्जाम का दौर आ चुका है, अंतिम समय आपके पास है। तो आइएगा इस टॉपिक को अपन प्रारंभ करते हैं। टॉपिक प्रारंभ करने से पहले एक बार मुस्कुराइएगा, क्योंकि आप भूगोल पढ़ रहे हैं और भूगोल जब आप पढ़ते हैं तो आपके मन में एक अजीब साख ही यूं खुशी होती होगी कि यार भूगोल अच्छा सब्जेक्ट है, बिल्कुल अच्छा है। चलिएगा प्रारंभ कर देते हैं। नंबर एक पे बात आती है, यहाँ पे क्या बात आती है सुनिएगा कि उष्ण कटिबंध सदाबहार वन और वन्य जीव। देखिएगा, पहली पहली बात तो एक बात आपको समझ लेना जरूरी है यहाँ पे, जो मैं आपको बता दूं क्या समझ लेना है, यानी सीधी सीधी बातें यहाँ पे मैं आपको बता दूं। उष्ण कटिबंध क्या होता है, शीतोष्ण कटिबंध क्या होता है, उसको लेकर के एक बार मैं आपके साथ चर्चा कर लूं। ये अपने सामने अपनी पृथ्वी है, है सर। इसमें अपन जानते हैं कि ये कौन सी रेखा है सर, ये भूमध्य रेखा है। और भूमध्य रेखा जो है, ये भूमध्य रेखा आ गई, इसके आसपास वाला इलाका, आसपास बोले तो सामान्यतः अपन कहते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में। ये वाला जो भाग है ना, इसे आप क्या कहते हैं, इसे कहते हैं उष्ण कटिबंध। अब जब जब भी उष्ण कटिबंध की बात आए तो याद रखिएगा, उष्ण कटिबंध का मतलब साढ़े तेईस डिग्री उत्तर से लेके साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण। इसके बाद साढ़े तेईस से लेके साढ़े छियासठ की बात करें अपन, तो साढ़े तेईस से लेके और साढ़े छियासठ तक का जो भाग है ये क्या कहलाता है, तो याद रखिएगा ये कहलाता है शीतोष्ण कटिबंध। भाई उष्ण आ गया, उष्ण के बाद में शीतोष्ण, और फिर ऊपर जाते हैं तो कौन सा शीत कटिबंध आ जाएगा। इतनी बात याद रहेगी। इधर फिर चलेंगे तो कौन सा, तो आपका उत्तर आएगा शीतोष्ण, और फिर चलेंगे तो कौन सा आ जाएगा, शीत कटिबंध आ जाएगा। अब सुनिएगा, अब आगे बात आती है पहले नंबर पे कि उष्ण कटिबंध सदाबहार वन और वन्य जीव। पहली बात तो आपसे प्रश्न बन सकता है कि ये वाला जो वन क्षेत्र है इसका विस्तार कहां से लेके कहां तक है, तो आपका क्या उत्तर बनेगा सर, इसका जो विस्तार है ना, इसका जो विस्तार है ये कहां से लेके कहां तक है, तो आपका उत्तर बनेगा यानी भूमध्य रेखा के दोनों ओर, भूमध्य जो रेखा है, भूमध्य रेखा के दोनों ओर। अब फिर आप कहेंगे सर भूमध्य रेखा के दोनों ओर का मतलब क्या समझेंगे, अरे भैया 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर कहां तक, तो आप कहेंगे 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक। यानी भूमध्य रेखा के दोनों, चाहे वो दक्षिण अमेरिका वाला भाग है, चाहे वो अफ्रीका वाला भाग है, और चाहे वो एशिया वाला भाग है, दोनों तरफ जीरो डिग्री से अपन जीरो डिग्री से दस डिग्री उत्तर तक जाएंगे और चाहे जीरो डिग्री से दस डिग्री दक्षिण तक आएंगे, दक्षिणी गोलार्ध में, दोनों गोलार्ध के अंदर इसका विस्तार है। फिर बात बनी कि ये वन सदाबहार वन है। ये वन कौन से वन है? तो आपका उत्तर बनेगा सदाबहार। सदाबहार क्यों है? यहां दो कारण हैं। एक तो बात आती है यहां उच्च तापमान है, और उच्च तापमान के साथ साथ याद रखिएगा यहां उच्च वर्षा की प्राप्ति भी होती है। चलो ठीक बात है, लेकिन एक बात बता दूं मैं, इन वनों में सदाबहार का मतलब है कि वर्ष भर हरे भरे रहते हैं, वर्ष भर हरे भरे रहते हैं। और इनकी एक बात और है, इनकी सघनता जो है ये अधिक है, और इनकी सघनता अधिक है इसलिए आप कह सकते हैं कि ये आर्थिक महत्व के वन नहीं है। इनकी सघनता क्या है? तो याद रखिएगा इनकी सघनता अधिक है, और सघनता अधिक है इसीलिए इनका कोई आर्थिक महत्व नहीं है। याद रहेगी इतनी बात, इनकी सघनता अधिक है इसीलिए इनका आर्थिक महत्व नहीं है। आप कहेंगे सर सघनता से आर्थिक महत्व का मतलब क्या है? आर्थिक महत्व नहीं। अरे भैया सघनता जब होगी तो वहां तक पहुंच ही नहीं हो सकती, कटाई वगैरह ही नहीं हो सकती, ऊंचाई ज्यादा है, सघनता ज्यादा है, और साथ ही साथ याद रखिएगा इनकी लकड़ी बड़ी कठोर है, कठोर लकड़ी है इसलिए काम भी नहीं आती। अब काम ही नहीं आती तो फिर क्या ही करेंगे, अगर काट भी लेंगे तो क्या होगा। और विश्व की नब्बे प्रतिशत जो लताएं हैं, लता बोले तो आप समझ रहे हैं, लता का मतलब होता है क्या होता है लता बताओ, बेलें। तो आप कह सकते हैं कि ये वर्ष हरे भरे रहते हैं। और यहां पे एक बात और लिख लेना, विश्व की, विश्व की नब्बे प्रतिशत लताएं, लताएं सदाबहार वनों में है, सदाबहार वनों में है, और वनों में है जिन्हें क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा लियाना कहते हैं, जिन्हें वनों में है, वनों में जिन्हें लियाना कहते हैं, लियाना कहते हैं, कहते हैं। चलो ठीक बात है सर, ये बात तो होगी कि इनका आर्थिक महत्व नहीं है। क्यों नहीं है? पहली बात तो कठोर लकड़ी है, दूसरी बात सघनता अधिक है तो इन तक पहुंच ही नहीं हो पाती, और पहुंच नहीं हो पाती तो फिर महत्व क्या ही होगा। आगे बात आ रही है यहां वनस्पति कौन सी है। अभी ताजा ताजा अपने सीटी के एग्जाम वगैरह लगे, वहां सीधे सीधे प्रश्न पूछे गए, सामान्य सामान्य प्रश्न कि महोगनी कौन से वनों में आता है। तो भाई साहब याद रखिएगा रोजवुड की बात आती है, आबनूस की बात आती है, महोगनी है, इसके अलावा रबड़ है, ताड़ है, बांस है, बेंत है, सिनकोना है, घटापर्चा है आदि। और ये जो सिनकोना है इससे आप कह सकते हैं कुनैन, बोले तो मलेरिया उपचार की दवा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मलेरिया उपचार की दवा ये कौन से वन से प्राप्त होती है? तो आपका उत्तर आएगा सिनकोना। कौन से से? सिनकोना से। पर्सन तीसरा तरीका क्या बन सकता है कि रोजवुड है, आबनूस है, मोगनी है, रबड़ है, ताड़ है, बांस है आदि किस टाइप की प्रजाति सॉरी वनस्पति है? तो आपका उत्तर आएगा सर ये आपका कैसी है, उष्णकटिबंध सदाबहार वनस्पति। चलो ठीक है, ये तो बात होगी वनस्पति की, किसकी? तो आप कहेंगे सर वनस्पति की।
अब वनस्पति के बाद में आगे अपन चर्चा कर लेते हैं किसको लेकर के, तो याद रखिएगा वन्य जीवों को लेकर के। अब यहां वन्य जीव कौन कौन से, नंबर एक पे आप बात करते हैं तो वन्य जीवों में याद रखिएगा यहां वर्षा वनों में रात दिन क्रियाशील रहने वाले विभिन्न प्रकार के यहां जीव जंतु पाए जाते हैं। जैसे कि बात करें इनमें बंदर पाया जाता है, क्या पाया जाता है? बंदर। इसके बाद में फिर याद रखिएगा इनमें गोरिल्ला पाया जाता है, गोरिल्ला। इनमें पाया जाता है सांप, इनमें पाया जाता है चमगादड़, तीतर, लंगूर। और मैं बता दूं एक बात, सातवीं की सामाजिक विज्ञान में चीजें दी हुई है, अगर आप पढ़ने बैठोगे तो ये कोई नया टॉपिक नहीं है कि तूफान आ जाएगा इससे। कई बार सोच रहे होंगे सर वनस्पति वन्य जीव पढ़े ही नहीं, बहुत है। वन्य जीव में तो पूरे विश्व के पढ़ने लगेंगे, पसीने छूट जाएं, लेकिन आपको इतना नहीं करना है। आपको सीधा सीधा सा जो छह सात आठ नौ दस में किताबें किताबों में जो बातें दी हुई उनको मत छोड़ो, फिर कहीं कोई डरने की बात नहीं। चलें आगे चलते हैं। तो बंदर है, गोरिल्ला है, सांप है, चमगादड़ है, तीतर है, लंगूर है। सर और क्या है यहाँ पे, तो याद रखिएगा इनके अंदर आप कह सकते हैं सर एक शाही शाही गिलहरी भी पाई जाती है, शाही गिलहरी। इसके अलावा सर यहाँ पे यहां छिपकली भी पाई जाती है, छिपकली। यहां और क्या पाया जाता है सर, एक बात बता दूं, यहां पे वृक्षवासी जीव पाए जाते हैं। वृक्षवासी जीव, वृक्षवासी जीव का मतलब भाई जिनका मुख्य निवास स्थान वृक्ष होता है, धरातल नहीं होता, और वृक्षवासी होते हैं इसलिए इनके पंजे जो होते हैं ये नाखूनी पंजे होते हैं, इनके नाखूनी पंजे होते हैं। और जो इनका तला होता है वो चिपकने वाला होता है। इनका जो तला होता है आप कहेंगे चिपकने वाला तलवा, चिपकने वाला तलवा, चिपकने वाला तलवा। शाही गिलहरी है, छिपकली है, आदि आदि यहां पे होते हैं। चलें आगे चलते हैं। एनाकोंडा जो विश्व का सबसे बड़ा सांप है, यह उष्णकटिबंध वर्षावन में पाया जाता है। क्योंकि आप जानते हैं कि अमेजन जो है, यहां लिख देता हूं मैं, यानी अमेजन की बात आती, अमेजन वन, याद रखिएगा इन्हीं वनों में, इनमें अमेजन वन भी शामिल है, अमेजन वन भी शामिल है। अब आप कहेंगे सर अमेजन है कहां पे? अमेजन वन भी शामिल है, ब्राजील में है। कहां है? ब्राजील। और इन्हें क्या कहा जाता है? इन वनों को कहा जाता है पृथ्वी का फेफड़ा। क्या कहा जाता है इन वनों को? तो याद रखिएगा इन वनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। फिर आपसे प्रश्न बनेगा, पृथ्वी का फेफड़ा क्यों कहते हैं?
भाई साहब पृथ्वी की किडनी, पृथ्वी का गुर्दा, ये किसे कहा जाता है? तो आपका उत्तर बनेगा पृथ्वी की किडनी, पृथ्वी का गुर्दा, ये कहा जाता है अपने जो मैंग्रोव वन होते हैं उनको। क्यों कहते हैं मैंग्रोव वनों को पृथ्वी की किडनी, गुर्दा? मैंग्रोव वन साथ में दलदली जो क्षेत्र होते हैं इन्हें कहते हैं ना पृथ्वी की किडनी या गुर्दा, इन्हें कहते हैं पृथ्वी का फेफड़ा, क्योंकि ऑक्सीजन जनरेट है ये सबसे ज्यादा यही करते हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे चलते हैं, आगे देखिएगा, आगे अपनी बात बनती है उष्ण कटिबंध पर्णपाती वन। पर्णपाती का मतलब आप क्या कहेंगे? यानी ये एक बार पत्तियां गिराते हैं, एक बार, एक बार पत्तियां गिराते हैं। चलो ठीक बात है। अब एक बार पत्तियां तो गिराते हैं, साथ में एक बात और याद रखना, इन्हीं वनों को मानसूनी वन कहते हैं, इन्हीं वनों को मानसूनी वन कहते हैं। इन्हीं वनों को क्या कहते हैं? मानसूनी वन कहते हैं। फिर प्रश्न बनेगा इनका विस्तार कहां का, तो याद रखिएगा दोनों गोलार्धों में, दोनों गोलार्धों में पांच डिग्री से तीस डिग्री तक विस्तृत, यानी दोनों गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध दक्षिणी गोलार्ध, इन दोनों गोलार्ध में पांच डिग्री से लेके तीस डिग्री तक विस्तृत जो है ये कौन से हैं? तो आपका उत्तर आएगा उष्ण कटिबंध पर्णपाती वन, या फिर अपन कह सकते हैं मानसूनी वन। जैसे जैसे में बात कर सकते हैं भारत, भारत के अलावा बात करेंगे उत्तर ऑस्ट्रेलिया, ये भी मानसूनी जलवायु का ही प्रदेश है। उत्तर ऑस्ट्रेलिया के बाद बात करेंगे आप मध्य अमेरिका। अगर आपसे पूछ ले कि ये पर्णपाती वन कौन से वर्षा क्षेत्र में, तो आप कहेंगे यहां पे वर्षा ज्यादा नहीं, वर्षा सौ से दो सौ सेंटीमीटर। अगर दो सौ से ज्यादा पूछ ले तो आपका उत्तर आएगा यानी सदाबहार जो वन है यहां पर वर्षा तो ज्यादा है, लेकिन वर्षा ज्यादा है कितनी, तो आप कहेंगे 200 सेंटीमीटर से प्लस। और यहां पे क्या करना, यहां है 100 से 200 के बीच। चलें आगे चलते हैं। अब आगे बात बनेगी कि इनमें है क्या क्या।
यानी जो पर्णपाती वन है इनमें याद रखिएगा, इनमें दृढ़ काष्ठ वृक्षों में साल यहां पाया जाता है, सागवान यहां पाया जाता है, नीम यहां पाया जाता है, इसके अलावा बात करें तो शीशम यहां पाया जाता है। एक बात और याद रख लेना, यहां पे महुआ भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? तो आप कहेंगे महुआ भी इनमें पाया जाता है। दृढ़ काष्ठ वृक्ष फर्नीचर बनाने में, यातायात में, निर्माण सामग्री बनाने के लिए बहुत उपयोगी होते हैं, लेकिन इनकी सघनता थोड़ी कम है और सघनता कम होने के कारण क्या कहा जाता है, ये थोड़े आर्थिक महत्व के वन है। अब बात करते हैं कि अगर बात कर ली जाए कि साल जो है ना, साल, साल को क्या कहते हैं? साल को कहते हैं अग्निवल्लभा। साल को ही कहा जाता है अश्वकर्ण। बाई चांस आ जाए ये वनस्पति कहां पाई जाती है, तो आप कहेंगे ये वनस्पति पर्णपाती वन में। इन वनों का आर्थिक महत्व है, वनों की सघनता कम, इन वनों की थोड़ी सघनता क्या है, कम, और लकड़ी अपेक्षाकृत उष्ण कटिबंध सदाबहार वनों से थोड़ी मुलायम, थोड़ी मुलायम, ज्यादा नहीं, थोड़ी ज्यादा ही जो मुलायम है, ये तो जो टेगा वन होते हैं ना, कोणधारी वन, इनमें वनस्पति मुलायम होती है। मुलायम होती तो माचिस बनाना है, पैकिंग के लिए डिब्बे तैयार करना है, या कोई और जो छोटे मोटे खेल सामग्री बनानी है, ये उनसे बनती है। बात बनी इनमें मुख्य वन्य जीव कौन से? बाघ है, शेर है, हाथी है, गोल्डन लंगूर है, बंदर है। इसके अलावा बात कर सकते हैं लोमड़ी है, इसके अलावा बात कर सकते हैं एशियाई चीता है, एशियाई चीता। इसके अलावा बात कर सकते हैं जैसे घोड़ा है, इसके अलावा बात कर सकते हैं गेंडा है, गेंडा, गेंडे के अलावा बात कर सकते हैं आपका क्या आएगा, जंगली भैंसा है, जंगली भैंसा, ये यहाँ के वन्य जीव हैं। इसके अलावा स्तनधारी जंतुओं में छोटे रोटेंडस से लेकर के बड़े हाथी तथा हिप्पोपोटामस, जिसे दरियाई घोड़ा कहते हैं, एरियाई घोड़ा लिख दिया, दरियाई घोड़ा तक यहाँ पाए जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक कंगारू पाए जाते हैं, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को क्या कहा जाता है, कंगारुओं का देश कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला जो मुख्य वन्य जीव है वो कौन सा, कंगारू। और कंगारू होने के कारण ऑस्ट्रेलिया को क्या कहते हैं, कंगारुओं का देश। एक नंबर उष्णकटिबंध सदाबहार, नंबर दो पे पर्णपाती। अब देखिएगा नंबर तीन पे आता है शीतोष्ण सदाबहार वन। अब शीतोष्ण सदाबहार की बात आई, ये कौन से अक्षांशों में, पहली पहली बात तो याद रखिएगा मध्य अक्षांशों के तटीय क्षेत्र में, मध्य अक्षांशों के तटीय क्षेत्र में, मध्य अक्षांश की बात आ गई तो एक बात याद रख लेना, तीस से लेके पैंतालीस डिग्री तक, तीस डिग्री से पैंतालीस डिग्री दोनों गोलार्धों में।
एक बात और याद रखना, सामान्यतः महाद्वीपों के कौन से किनारों पर, महाद्वीपों के पूर्वी किनारों पर कहां कहां पाए जाते हैं? दक्षिण पूर्वी अमेरिका, इनका जो विस्तार है दक्षिण पूर्वी अमेरिका, दक्षिण पूर्वी ब्राजील, दक्षिणी चीन, जापान और कोरिया, इन प्रदेशों में मुख्य रूप से पाए जाते हैं। कौन से? शीतोष्ण सदाबहार वन। शीतोष्ण में है लेकिन सदाबहार है, इन वर्षा फिर अधिक है। आगे इनमें है कौन कौन से? इनमें बांस मिलेगा, चीड़ मिलेगा, यूकेलिप्टस नीलगिरी जिसे कहते हैं, जैसे दृढ़ एवं मुलायम दोनों प्रकार के पेड़ यहाँ पाए जाते हैं। इसलिए इनका भी अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे? इनका आर्थिक महत्व है, लेकिन सबसे ज्यादा आर्थिक महत्व किसका है? तो आप कहेंगे उष्णकटिबंध पर्णपाती वनों का सबसे ज्यादा आर्थिक महत्व है। चलें आगे चलते हैं। आगे आप कह सकते हैं यहाँ वन्य जीवों की बात करें तो यहाँ विभिन्न प्रकार के पक्षी हैं, हिरण है, लोमड़ी है, गिलहरी है, रेकून, रेकून अंडरलाइन कर लेना, ये शीतोष्ण में है। इसके अलावा आप कह सकते हैं यहाँ पे सारस भी पाया जाता है। सारस के अलावा बात करें तो आई ब्रिस भी यहाँ पाया जाता है। इसके अलावा बात करें तो इग्रेट सांप एक प्रजाति है, ये भी यहाँ पाई जाती है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ घड़ियाल भी यहाँ पाई जाते हैं। इसके अलावा यहाँ बात करें तो कछुए भी यहाँ पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो बगुले भी यहाँ पाए जाते हैं। और इन वनों के अंदर बात करोगे आप तो याद रखिएगा चेस्टनट, कौन सा नट? चेस्टनट, ये भी यहाँ पाया जाता है। इसके अलावा बात करोगे आपकी ये नीलगिरी वाला जो है, इसकी अधिकता कहाँ पे, तो याद रखिएगा एक तो ऑस्ट्रेलिया वाले पार्ट में नीलगिरी ज्यादा मिलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के अलावा बात करेंगे तस्मानिया, तस्मानिया वाले पार्ट में नीलगिरी ज्यादा मिलते हैं। इसके अलावा बात कर सकते हैं आपके यूरोप, यूरोप के अंदर भी आपको नीलगिरी ज्यादा मिलेंगे। इसके अलावा बात कर सकते हैं तो आपका जो अफ्रीका है, अफ्रीका के अंदर भी आपको नीलगिरी ज्यादा देखने को मिलेंगे। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया है, तस्मानिया है, यूरोप है, अफ्रीका है, यहाँ पे जाके आपको भारत वाला भाग है, भारत के अंदर भी दक्षिण भारत में नीलगिरी काफी है, तो भारत के भी दक्षिण भारत में ये नीलगिरी के वृक्ष आपको काफी मिल जाएंगे। ठीक है, चलें आगे चलते हैं। तो इतनी चीजें आपको शीतोष्ण सदाबहार के अंदर याद रखनी। आगे ना शीतोष्ण पर्णपाती वन और वन्य जीव, सीधा सा है ये थोड़ा सा मध्य अक्षांशों से थोड़ा ऊपर, उच्च अक्षांशों की ओर, उच्च अक्षांशों की ओर शीत जलवायु के तटीय प्रदेश में। अब पाए कहां कहां जाते हैं? एक तो आप कह सकते हैं पश्चिमी यूरोप, एक आप कह सकते हैं उत्तर पूर्वी चीन, एक आप कह सकते हैं जापान, एक आप कह सकते हैं उत्तर पूर्वी अमेरिका, एक आप कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया, एक आप कह सकते हैं न्यूजीलैंड, एक आप कह सकते हैं दक्षिणी चिल्ली। यहां पे कौन से वन पाए जाते हैं याद कर लेना, शीतोष्ण पर्णपाती वन पाए जाते हैं। इनमें वनस्पति में बांस है, एस है, बीच है, इसके अलावा कौन सा, तो याद रखिएगा स्प्रूस भी यहां पाया जाता है, फर भी यहां है, पाइन भी है, लार्च भी। क्योंकि स्प्रूस है, फर है, पाइन है, लार्च है, ये टेगा वनों में भी, टेगा में भी है, यानी वहां पर इनकी अधिकता है, मेपिल है, लेकिन यहां भी छुटमुट रूप में पाए जाते हैं। बाकी बांस है, एस है, बीच है। वन्य जीवों में तो याद रखिएगा हिरण, लोमड़ी, भेड़िए यहाँ के आम जानवर हैं, और फिजेंट और मोनाल जैसे पक्षी भी यहाँ पाए जाते हैं। शीतोष्ण, पर्णपाती वन और वन्य जीव। होगी बात। शीतोष्ण मध्य अक्षांशों से थोड़ा ऊपर, उच्च अक्षांशों की ओर, शीत जलवायु के तटीय प्रदेश में पाए जाते हैं। पश्चिम यूरोप है, इसके अलावा उत्तर पूर्वी चीन है, जापान है, उत्तर पूर्वी अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिणी चिल्ली आदि। वृक्ष कौन से यहाँ पे? बांस है, एस है, बीच है, स्प्रूस, फर, पाइन, लॉर्च आदि। ये कहां भी पाए जाते हैं? टेगा के अंदर भी पाए जाते हैं। ठीक है, चलें आगे चलते हैं। अब अपनी बात बनती है कि भूमध्य सागरीय वनस्पति और वन्यजीव। देखिएगा, ये एकमात्र ऐसा वनस्पति का प्रदेश है जो अक्षांश के आधार पर इसका नाम नहीं रखा गया, इसका नाम क्षेत्र के आधार पर रखा गया। क्योंकि आप समझते हैं कि ये वाला जो हिस्सा है ना, अगर मैं यहां पूरा बनाना चाहूं तो भी बना सकते हैं अपन। भाई जैसे इधर से अफ्रीका आ गया, इधर से क्या आ जाएगा, यूरोप वाला हिस्सा आ गया।
इधर से एशिया वाला हिस्सा आ गया, इधर से आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया वाला हिस्सा आ गया, ये दक्षिण अमेरिका आ गया, ये उत्तर अमेरिका, ये ग्रीनलैंड। इस पूरे विश्व में अगर आपसे पूछा जाए इस वनस्पति का विस्तार कहां है, एक तो अफ्रीका के भाग में, याद रखिएगा अफ्रीका वाले भाग में, एक यूरोप के दक्षिणी भाग में, इसके अलावा कहां पे, इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका में, इसके अलावा कहां पे, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के दक्षिणी भाग में, इसके अलावा कहां पे, चिली के मध्य भाग में, इसके अलावा कहां पे, कैलिफोर्निया। यानी ये ऐसे प्रदेश हैं जहां भूमध्य सागरीय जलवायु भी पाई जाती है और वनस्पति भी। देखिएगा अगर आपसे पूछा जाए कहां कहां, आपका उत्तर आएगा मध्य अक्षांशों में। मध्य अक्षांशों में महाद्वीपों के पश्चिम व दक्षिण पश्चिम भागों में पाई जाने वाली वनस्पति, पाई जाने वाली वनस्पति। अब सुनना, इसका अगर एरिया पूछा जाए तो आप कह सकते हैं 30 से 40 या 45 डिग्री के मध्य दोनों गोलार्ध। यहां बात करते हैं कैलिफोर्निया, ये बात करते हैं मध्य चिल्ली दक्षिण अमेरिका में, यहां बात करते हैं दक्षिण अफ्रीका, ये अफ्रीका के उत्तर वाला भाग, ये यूरोप के दक्षिण वाला भाग, आप कह सकते हैं दक्षिणी यूरोप और उत्तरी अफ्रीका, ये ऑस्ट्रेलिया का दक्षिणी भाग। और यहां मुख्य रूप से फलों की खेती की जाती है, इसलिए नहीं कहते हैं विश्व का फलोद्यान, विश्व का फलोद्यान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा विश्व का फलोद्यान। आगे प्रश्न बनेगा कि झाड़ियां, इन झाड़ियों को कैलिफोर्निया में चेप्रल कहते हैं, चेप्रल यहां कैलिफोर्निया में, तो मैं यहां लिख देता हूं ब्रैकेट में कैलिफोर्निया। बात करें बाथा, यूरोप वाले पार्ट में इन्हें क्या कहते हैं? बाथा कहते हैं। इन्हें सेज भी कहा जाता है, इन्हें मेटोरल भी कहा जाता है, इन्हें गेरी गू भी कहा जाता है। और मुख्य रूप से इनमें खट्टे फलों की खेती की जाती है, जैसे संतरा है, अंजीर, जैतून, अंगूर जैसे नींबू वंश सिट्रस के फल पैदा किए जाते हैं। इसके अलावा आप कह सकते हैं यहाँ एक ओक भी पाया जाता है। बाकी जैतून, अंगूर, अंजीर, संतरा ये सारे लिख दिए। ये कौन से में? भूमध्य सागर। एक विशेष बात इनकी है, ग्रीष्मकाल शुष्क, शीतकाल में वर्षा, यानी गर्मियां यहां शुष्क रहती हैं, सर्दियों में यहां क्या होती है? तो याद रखिएगा वर्षा होती है। चलें आगे चलते हैं। आगे कि भूमध्य सागरीय वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं, उनकी मोटी छाल और पत्तियां वाष्पोत्सर्जन को क्या करती हैं? रोकती हैं। आगे बात करें तो भूमध्य सागरीय प्रदेश को फलों की कृषि के कारण विश्व का फलोद्यान कहा जाता है। यहाँ पे वन्य जीवों की बात करें तो ज्यादा नहीं है, लेकिन हेराक्स है, इसके अलावा तेंदुआ है, इसके अलावा कवाग प्रजाति ये यहां पाई जाती, ठीक है। इसके अलावा बात कर सकते हैं इनमें कंगारू भी मिलते हैं, इनमें वेलाबी भी है, इनमें रोबिन्स भी है, इनमें रेन भी है। रेन एक छोटी चिड़िया होती है, छोटी चिड़िया, ठीक है। तो ये कहां पाए जाते हैं तो सुन लीजिएगा, भूमध्य सागरीय वृक्ष है, शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को ढाल लेते हैं, उनकी मोटी छाल और पत्तियां वाष्पोत्सर्जन को रोकते हैं। कंगारू है, वेलाबी है, रोबिन्स है, रेन है, हेराक्स है, तेंदुआ है, क्वाग है, आदि आदि हैं। तो इतनी चीजें आपको याद रख लेनी है, ठीक है। चलें आगे चलते हैं। अब सुनिएगा, अब आ रहा है शंकुधारी वन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर कोई प्रश्न बनेगा वनस्पति में, देखो मुझे तो जहां तक लग रहा है, मेरा अनुभव और अनुमान है, या तो घास के मैदान से प्रश्न पूछे जाएंगे या यहां से, बाकी पढ़ना तो सारा ही है, वनस्पति है तो पढ़ेंगे। देखिएगा शंकुधारी वन वन्य जीव, इन वनों को आप टेगा वन भी कहते हैं, टेगा वन भी कहते हैं। फिर आपसे प्रश्न बनेगा कि टेगा वन क्यों कहते हैं? टेगा वन, टेगा वन इसलिए कहते हैं। इनमें याद रखिएगा ऊंचाई अधिक, वहां विकसित होते हैं। और ये जो वन है, अगर आपसे पूछ ले सर्वाधिक कहां पे है, तो आपका उत्तर आएगा रूस में। उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांशों में 50 से 60 डिग्री में भव्य शंकुधारी वन पाए जाते हैं। शंकुधारी का मतलब इस टाइप से, और ऐसा आकार इनका इसलिए होता है ताकि बर्फबारी जब भी हो, बर्फबारी हो तो ये बर्फ यूं फिसल जाए और वृक्ष को नुकसान नहीं पहुंचाए, और जैसा क्लाइमेट होता है फिर ये उसके अकॉर्डिंग ढल जाते हैं। ठीक है, याद रहेगा इतना। यानी यहां शंकुधारी वन पाए जाते हैं। और एक बात बता दूं मैं, केवल और केवल उत्तरी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में क्या टेगा वन पाए जाते हैं? आपका उत्तर बनेगा दक्षिणी गोलार्ध में ये नगण्य है, दक्षिणी गोलार्ध में ये वन नगण्य है, नहीं पाए जाते। उत्तरी गोलार्ध में है, याद रखिएगा, और दक्षिणी गोलार्ध में ये जो वन है ये क्या है, तो याद रखिएगा नगण्य है, यानी बहुत ही कम मात्रा में, क्योंकि दक्षिणी गोलार्ध में जाते जाते 50 से 70 डिग्री पे इनका स्थल भाग जो है उसकी उपलब्धता नहीं है, जल भाग है, इसलिए ये वन नहीं पाए जाते। ठीक है, इन वनों में एक बात और याद रखिएगा, लकड़ी जो होती है इनकी, ये कोमल लकड़ी होती है और साथ ही ये सदाबहार प्रकृति के होते हैं। ठीक है, अब देखिएगा, अब बात आती है सदाबहार प्रकृति के तो होते हैं, इनमें याद रखना है इनकी, इनका आकार शंकु की तरह, जिससे बर्फबारी में बचा, सीधे लंबे व नुकीले पत्ते नहीं, मुलायम लकड़ी जिससे लुगदी बनाई जाती। यानी कागज उद्योग में ज्यादा काम आता है ना, आप कह सकते हैं कि कागज उद्योग, कागज उद्योग। और मुख्य रूप से अगर बात करें कनाडा में ये रूस और कनाडा दोनों में ही, कनाडा में लकड़ी काटने वालों को लंबर जेक कहते हैं। अब ये जो मुलायम लकड़ी होती है कागज उद्योग के साथ साथ आप कहें माचिस उद्योग, ठीक है, माचिस उद्योग में भी काम में आती है। चलें आगे, चलते हैं आगे। अपना बनेगा कि इनमें है कौन कौन से चीड़ इनमें पाया जाता है। देवदार है, पाइन है, फर है, स्प्रूस है, लार्च है। अब पाइन में देखो कई प्रकार के पाइन, जैसे श्वेत पाइन, जैसे ताल पाइन, जैसे स्काट पाइन, जैसे जेक पाइन, जैसे लाजफोल पाइन, पाइन, यानी ये श्वेत पाइन, ताल पाइन, इसके अलावा lodgepole pine, Scots pine, jack pine, ये पाइन के प्रकार। यहां सामान्यतः रजत लोमड़ी, मिंक, ध्रुवी भालू, फिशर लोमड़ी, मार्टिन, मस्क चूहा, एलन मस्क वाला नहीं, मस्क चूहा, timber wolf, timber wolf, elf, caribou आदि यहां वन्य जीव पाए जाते हैं। मेन बात यह है कि ये उत्तरी गोलार्ध में है। टैगा वनों का विस्तार है 50 से 70 डिग्री अक्षांश दोनों गोलार्ध में नहीं, 50 से 60 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध में नहीं, 50 से 60, सॉरी 50 से 70 उत्तरी गोलार्ध में हाँ। ये वाली बात वेरी से भी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। प्रश्न आएगा यहां से पक्का, मुझे जहां तक लग रहा है, मेरा अनुमान, बाकी तो एग्जामिनर कुछ भी दे दे, यहां उलझने के ज्यादा चांस है और जहां उलझने के ज्यादा चांस होते हैं वहीं पे प्रश्न आता है। आगे आ रहा है उष्ण कटिबंध मरुस्थल वनस्पति वन्य जीव। ये सामान्यतः बात करो तो 20 से लेके 30 डिग्री अक्षांशों के मध्य उष्ण कटिबंध शुष्क जलवायु। जैसे बात करें अपन।
अब यहां मरुस्थल कौन कौन से हैं, कहां कहां देखिएगा। यहां पे मरुस्थल आता है अटाकामा, यहां पे मरुस्थल आता है एरिजोना सोनारन, यहां पे मरुस्थल आता है कालाहारी, यहां पे मरुस्थल आता है सहारा, ये आ गया अरब, ये आ गया थार। ये वाली लाइन याद कर लेना है ना। इसके बाद में यहां ऑस्ट्रेलिया का desert, Great Victoria. Great Victoria है, ग्रेट सैंडी है, तनामी है, गिब्सन है, सिम्पसन है, ये ऑस्ट्रेलिया के मरुस्थल है। ये अपने एशिया वाला आ गया, ये अरब मरुस्थल आ गया, ये कालाहारी आ गए, सहारा आ गया, अटाकामा आ गए, एरिजोना। और अटाकामा में एक इकिक नाम का स्थान आता है, इकिक शुष्कतम स्थान है, यानी विश्व का सबसे शुष्क है। बारिश विश्व की सबसे ज्यादा कहां होती है? मेघालय में, वहां से नाम चेरापूंजी, तो विश्व का सबसे सूखा है। आगे देखिएगा, बात आती है इस वनस्पति की विशेषता क्या, तो आप जानते हैं लंबी जड़ें, लंबी जड़ें, मोटा तना, छोटी पत्ती। क्यों? पानी की कमी, इसलिए वाष्पोत्सर्जन ये कम करें, इसलिए सर। ठीक है, चलें आगे चलते हैं। आगे आता है कि इनमें वनस्पति कौन सी है, भी देख लो एक बार। नागफनी, कैक्टस, खैर, बेर, बबूल, कीकर, खेजड़ी, खजूर, ये कहाँ की है? उष्णकटिबंध मरुस्थलीय वनस्पति की है। वन्य जीव यहाँ क्या है? ऊंट ही एक तो, जिसे रेगिस्तान का मरुस्थल का जहाज कहते हैं, ऊंट। इसके अतिरिक्त शुतुरमुर्ग है, जंगली गधा है, लकड़बग्घा है, सियार है, लोमड़ी है आदि यहाँ पाई जाते हैं। कहाँ पे? उष्णकटिबंध मरुस्थलीय क्षेत्रों में। अब आ रहे विश्व के प्रसिद्ध घास स्थलों के नाम आ रहे हैं। देखो, अगर मैं बात करूं घास स्थल, मैंने कहा वेनेजुएला में घास स्थल को क्या कहते हैं? लानोस कहते हैं सर। वेनेजुएला में घास स्थल को क्या कहा जाता है? लानोस। ब्राजील में घास स्थल को क्या कहते हैं? कंपास। पूर्वी अफ्रीका में घास स्थल को क्या कहते हैं? सवाना। आई समझ में? ये उष्णकटिबंध है। ये जो घास स्थल है ये कैसे हैं? तो याद रखिएगा, अरे रुक जाओ रे, ये उष्णकटिबंध है।
सवाना कहां पे? अफ्रीका में। ब्राजील में कंपास, वेनेजुएला में लानोस, अर्जेंटीना में पंपास, लेकिन वो शीतोष्ण में है। अर्जेंटीना में घास के मैदानों को क्या कहते हैं? तो आपका उत्तर आएगा अर्जेंटीना में घास के मैदान को पंपास कहते हैं। पंपास या पेम्पास एक ही बात। अगर उत्तर अमेरिका की बात करें तो उत्तर अमेरिका में स्टेपी कहेंगे या प्रेरी, प्रेरी। बात करें दक्षिण अफ्रीका वेल्डस, वेल्डस, वेल्डस। इसके बाद में याद रखिएगा मध्य एशिया में स्टेपी, ऑस्ट्रेलिया में क्या कहते हैं? डाउन्स, न्यूजीलैंड में कैंटबरी। ऑस्ट्रेलिया में क्या कहते हैं? डाउन्स, और न्यूजीलैंड में कैंटबरी। पंपास कहां कहा जाता है? अर्जेंटीना में। आप यहां यूं भी लिख सकते हैं। अरे भाई तेरे क्या दर्द है। पंपास, प्रेरी। दक्षिण अफ्रीका में क्या करें? वेल्डस। बात करें मध्य एशिया में स्टेपी, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स और न्यूजीलैंड में कैंटबरी। कैंटरबरी या कैंटबरी एक ही बात। ये हो गए शीतोष्ण, ये सारे के सारे शीतोष्ण है, ठीक है। उष्ण शीतोष्ण बात समझ में आई हुई है, ठीक है। उष्ण कटिबंध घास के स्थल, ये दोनों गोलार्धों में पांच डिग्री से बीस डिग्री, दोनों गोलार्धों में बीस डिग्री। जैसे ब्राजील में क्या कहते हैं, बोलो एक बार रिपीट हो जाएगा, कंपास। अफ्रीका में क्या कहते हैं? पंपास। जैसे कहा जाए कि सॉरी अर्जेंटीना में कहते हैं पंपास, तो सवाना। अफ्रीका में क्या कहते हैं? सवाना। वेनेजुएला में क्या कहा जाता है? लानोस। एक बात और बता दूं, दक्षिण अफ्रीका में पार्कलैंड कहते हैं, पार्कलैंड, ठीक है। दोनों गोलार्धों में पांच डिग्री से बीस डिग्री, ठीक बात है। सामान्यतः हाथी, जेबरा, जिराफ, हिरण, तेंदुआ और घास में पाए जाने वाले जो भी हैं, जैसे कि बात करें आप यहाँ एमू, ये भी पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड वाले भाग में। एक नाइट्रजर्स रात में उड़ने वाली चिड़िया है एक तरीके से, एक अफ्रीकन भैंसा, ये भी पाया जाता है। कहां पे? उष्णकटिबंध। इसके बाद में आता है शीतोष्ण कटिबंध। ये कहां पाई जाता है? मध्य अक्षांशों में महाद्वीपों के भीतरी भाग। जैसे अगर पूछा जाए अमेरिका में क्या कहते हैं इनको, रिपीट हो जाएगा, प्रेरी। यूरेशिया में क्या कहते हैं? स्टेपी। बात करें आपका दक्षिण अफ्रीका, वेल्डस। इसके बाद में बात करें तो अर्जेंटीना, पंपास, ऑस्ट्रेलिया, डाउन्स और न्यूजीलैंड, कैंटबरी। ठीक है, अब है क्या है? जंगली भैंसा यहाँ पे है, बाइसन है, एंटीलोप, एंटीलोप प्रजाति के जीव ये कहाँ पाए जाते हैं? शीतोष्ण घास में। तो ये था अपना आज का सेशन, छोटा सा सेशन है, लंबा चौड़ा नहीं है, सारगर्भित बातें हैं। और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए विश्व में काम करने वाली संस्था कौन सी? IUCN है, ये भी याद कर लेना, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ सकता है। IUCN की फुल फॉर्म मुझे बता दीजिएगा। फिर आते हैं कंटीली झाड़ियां, शुष्क रेगिस्तान में पाई जाती हैं। इसके अलावा ध्रुवीय प्रदेश की बात करें, अत्यधिक ठंडा मिलेगा, यहाँ बहुत ही सीमित प्राकृतिक वनस्पति है। यहाँ काई है, लाइकेन है, छोटी झाड़ियां यहाँ पे पाई जाती हैं। अल्पकालिक ग्रीष्म ऋतु के दौरान विकसित होती हैं, इसे टुंड्रा प्रकार की वनस्पति कहा जाता है। तेगा के बाद में टुंड्रा। ये वनस्पतियां यूरोप, एशिया और उत्तर अमेरिका के ध्रुवीय प्रदेशों में मिलती हैं। यहाँ के जानवरों के शरीर पर मोटा और मोटी चमड़ी होती है, ठंडी जलवायु में रहते हैं, मोटा फर और चमड़ी। वन्य जीवों में सील है, वालरस है, कस्तूरी बेल है, ध्रुवीय भालू, बर्फीली लोमड़ी आदि आदि पाए जाते हैं। तो ये था आज का सेशन, कैसा लगा जरूर बताना। तो आज के लिए इतना काफी है। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।